सुप्रभात बच्चों, आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक का पाठ सात के कठिन शब्द, शब्दार्थ, मौखिक प्रश्नोत्तर और लिखित प्रश्नोत्तर करवाऊँगी। सबसे पहले कठिन शब्द, स्थित, आधा स, उसके ऊपर ई की मात्रा इस, स्थित, थ, स्थित, अत्यंत, अ, आधा त, य और य के ऊपर अंकी बिंदी अत्यंत। थर्ड है व्यतीत, आधा व, य, तीत, व्यतीत। फोर्थ है उन्मुक्त, उन्मुक्त, उ उ के ऊपर अंकी बिंदी, मु, आधा क और त, उन्मुक्त। फिफ्थ है मनुष्य, म, नु, आधा श और य, मनुष्य। सिक्स्थ है संतुष्ट, स, तु, श श षटकोण वाला आधा और ट, संतुष्ट। सेवंथ है परित्याग, परि, आधा त और या, ग। एट्थ है आग्रह, आग्रह, आ, ग, ग के नीचे र, र मीन्स पदेन की मात्रा और ह। नाइन्थ है अनिच्छा, अ, नी, आधा च और छ, अनिच्छा। टेंथ है अनिश्चित, अ, नी, श, श के ऊपर ई की मात्रा और च और त, अनिश्चित। इलेवेंथ है कब्जा, क, आधा ब और जा, है ना। स्थित, अत्यंत, व्यतीत, उन्मुक्त, मनुष्य, संतुष्ट, परित्याग, आग्रह, अनिच्छा, अनिश्चित और कब्जा। अब है शब्दार्थ। अत्यंत, अत्यंत मीन्स बहुत अधिक। जब हम किसी से बहुत अधिक स्नेह करते हैं तो उसे अत्यंत बोलते हैं, है ना। अत्यंत स्नेह है मुझे इससे, मुझे इससे बहुत ज़्यादा प्यार है, है ना। आशा, उम्मीद, आग्रह, निवेदन, कब्जा, अधिकार, उन्मुक्त, आज़ाद, उन्मुक्त मीन्स आज़ाद, परित्याग, छोड़ना, व्यतीत, बिताना, अनिश्चित, जिसके होने में संदेह हो, अनिश्चित, जिसके होने में संदेह से अनिश्चित बोलते हैं। अब है मौखिक प्रश्नोत्तर। ग्रामीणों ने भास्कर को गाँव से बाहर क्यों कर निकाल दिया था? क्यों निकाल दिया था? भास्कर ने गाँव के अनेक पशुओं और जानवरों को घायल कर दिया था, इसलिए ग्रामीणों ने उसे गाँव से बाहर निकाल दिया था। ग्रामीण मीन्स गाँव के लोग, ठीक है। अब सेकंड है, गीदड़ और गीदड़ी सांड के पीछे क्यों घूमते रहे? क्यों घूमते रहे? आप लोगों को पता है ना क्यों घूमते रहे? सांड के मांस पिंड को देखकर गीदड़ और गीदड़ी के मन में लालच आ गया, इसलिए वे सांड के पीछे पीछे घूमते रहे कि ये गिर जाएगा और हम खा लेंगे।
अब है लिखित प्रश्न उत्तर। सांड का क्या नाम था? क्या नाम था सांड का? भास्कर था। सांड का नाम भास्कर था। सेकंड है, गीदड़ी जंगल में किसके साथ, गीदड़ जंगल में किसके साथ रहता था? किसके साथ रहता था? गीदड़ जंगल में अपनी पत्नी के साथ रहता था। गीदड़ के घर पर किसने कब्जा कर लिया था? गीदड़ के घर पर किसने कब्जा कर लिया था? भेड़िए ने। क्यों? क्योंकि गीदड़ और गीदड़ी सांड के पीछे पीछे लालच में घूम रहे थे, तो घर खाली हो गया, गीदड़ ने कब्जा कर लिया। बच्चों, आप लोगों को लिख लिख कर ये सब याद करने हैं, शब्दार्थ, कठिन शब्द लिख लिख के याद करो, नहीं तो आपकी प्रैक्टिस छूट जाएगी तो कुछ नहीं हो पाएगा। ये मत समझिए कि टिक कि लिंक वाले को टेस्ट हो रहे हैं तो हमेशा थोड़ी होंगे बेटा, है ना। इसलिए आप लोग प्रैक्टिस करिए लिखने की, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है।